दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की पहली खबर, बिहार के लोगों को डबल राहत, पेट्रोल आठ दशमलव बीस रुपये और डीजल तेरह दशमलव नब्बे रुपये हुआ सस्ता। जी हाँ, केंद्र सरकार द्वारा लोगों को दीपावली पर पेट्रोल डीजल के दामों में राहत देने के फैसले के बाद अब बिहार सरकार ने भी लोगों को दिवाली गिफ्ट दे दिया है। नीतीश सरकार ने राज्य स्तर पर वैट की दरों में कमी कर लोगों के लिए डीजल में तीन दशमलव नब्बे रुपये और पेट्रोल में तीन दशमलव बीस रुपये प्रति लीटर राहत देने का फैसला लिया है। नीतीश सरकार के इस बड़े फैसले के बाद बिहार के लोगों को अब पेट्रोल आठ दशमलव बीस रुपये और डीजल तेरह दशमलव नब्बे रुपये सस्ता मिलेगा। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने खुद इसका आधिकारिक ऐलान अपने ट्विटर हैंडल के जरिए दी है। दूसरी बड़ी खबर, पेट्रोल के बाद अब बिजली होगी सस्ती, टैरिफ और स्लैब में बदलाव पर विचार कर रही है नीतीश सरकार। जी हां, पेट्रोल पर वैट कम करने के बाद बिहार सरकार अब बिजली के टैरिफ और स्लैब में बदलाव पर विचार कर रही है। बिजली उपभोक्ताओं को राहत देने के लिए ऊर्जा विभाग आने दिनों में बिजली बिल की दर में कमी की घोषणा कर सकती है। विभाग इस मसले पर बिजली कंपनियों पर बात कर रही है। टैरिफ और स्लैब में बदलाव के लिए सरकार बिहार विद्युत विनियामक आयोग की सहमति लेने का प्रयास कर रही है। बड़ी खबर, बिहार में तेईस की मौत, जहरीली शराब पीने की आशंका। गोपालगंज में तेरह और बेतिया में दस लोगों की गई जान, चौदह की हालत गंभीर। जी हां, बिहार के दो जिलों में बीते दो दिनों में तेईस लोगों की मौत हो चुकी है, चौदह की हालत गंभीर है। मरने वालों में तेरह गोपालगंज के रहने वाले थे। यहाँ सात लोगों की हालत गंभीर है, इनमें तीन लोगों की आंख की रोशनी भी चली गई है। बेतिया में दस लोगों की मौत हुई है, यहाँ सात लोगों की हालत गंभीर बताई जा रही है। आशंका है कि इन सभी ने जहरीली शराब पी थी। बड़ी खबर, बिहार में पूरी तरह से तैयार फायर ब्रिगेड की यूनिट, दीपावली से छठ पूजा को लेकर अलर्ट मोड में टीम, जारी किया गया इमरजेंसी नंबर। जी हां, दीपावली से छठ पूजा को लेकर बिहार फायर ब्रिगेड की यूनिट पूरी तरह से अलर्ट मोड पर है। राजधानी पटना है या राज्य का कोई भी जिला, हर जगह डिस्ट्रिक्ट कमांडेंट और फायर अफसर को पूरी तरह से अलर्ट मोड पर रखा गया है। फायर ब्रिगेड की गाड़ियों को रेडी मोड पर रखा गया है, जिससे फेस्टिवल के दौरान छोटी या बड़ी आग लगने की घटना होने पर जल्द से जल्द काबू पाया जा सके, टाइम पर सूचना मिल सके। इसके लिए फायर ब्रिगेड हेडक्वार्टर की तरफ से पब्लिक के लिए कंट्रोल रूम के साथ साथ जिलों के फायर अफसर के नाम और नंबर भी जारी किए गए हैं।
बड़ी खबर, बिहार में पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप के लिए आवेदन की तिथि बढ़ाई गई। जी हाँ, राज्य के आठ लाख अंठावन हजार चार सौ तीन छात्र छात्राओं ने पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप के लिए ऑनलाइन आवेदन किया। इनमें वित्तीय वर्ष 2019-20 के लिए एक लाख तिरासी हजार एक सौ तिरानवे और वित्तीय वर्ष 2021-22 के लिए तीन लाख तेईस हजार तीन सौ छियासठ और वित्तीय वर्ष 2021-22 के लिए तीन लाख इक्यावन हजार आठ सौ चौवालीस विद्यार्थियों के आवेदन आए हैं। छात्र छात्राओं की कठिनाई को देखते हुए 30 नवंबर तक आवेदन करने की तिथि को बढ़ा दी गई है। पहले 31 अक्टूबर तक आवेदन की अंतिम तिथि थी। जानकारी के लिए बता दें कि वर्ष 2019-20 एवं 2020-21 के विद्यार्थी 15 नवंबर तक आवेदन कर सकते हैं। वहीं वर्ष 2021-22 के विद्यार्थी 30 नवंबर तक आवेदन कर सकते हैं। अगली बड़ी खबर, बीपीएससी सड़सठवीं की परीक्षा के लिए बढ़ाई गई आवेदन की तिथि। जी हां, बिहार लोक सेवा आयोग ने सड़सठवीं संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा के लिए आवेदन की तिथि बढ़ा दी है। 5 नवंबर को सड़सठवीं बीपीएससी की प्रारंभिक परीक्षा के लिए ऑनलाइन आवेदन करने की तिथि खत्म हो रही थी। काफी संख्या में अभ्यर्थियों की तिथि बढ़ाने की मांग के बाद बिहार लोक सेवा आयोग की तरफ से 19 नवंबर तक बढ़ा दिया गया है। संयुक्त सचिव सह परीक्षा नियंत्रक अमरेंद्र कुमार ने बताया कि आयोग की ओर से पहले 723 पदों के लिए विज्ञापन जारी किया गया था। अब बिहार निबंधन सेवा के मदनिषेध उत्पाद एवं निबंधन विभाग की ओर से अवर निबंधन संयुक्त अवर निबंधन के तीन पद बढ़ा दिए गए हैं। पदों की बढ़ने के बाद अब 726 पदों के लिए परीक्षा आयोजित की जाएगी। साथ ही आपको बता दें कि आवेदन में सुधार के लिए 10 दिनों का अतिरिक्त समय दिया गया है। अभ्यर्थी 29 नवंबर तक आवेदन में ऑनलाइन सुधार कर सकेंगे। बड़ी खबर, मुजफ्फरपुर में प्लास्टिक कचरे से बनेगा पेट्रोल और डीजल प्लांट तैयार। रोज 150 लीटर डीजल और 130 लीटर पेट्रोल बनेगा। पैंसठ सत्तर रुपये प्रति लीटर होगी कीमत। जी हाँ, मुजफ्फरपुर में प्लास्टिक कचरे से पेट्रोल और डीजल का उत्पादन शुरू हो गया है। यह बिहार में पहला ऐसा प्लांट है जिससे कचरा प्लास्टिक से डीजल पेट्रोल का उत्पादन होगा। कुढ़नी प्रखंड के खरोनाडीह गाँव में इसका प्लांट लगाया गया है। प्लांट का उद्घाटन मंत्री राम सूरत राय ने किया है। उन्होंने कहा कि यह योजना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सपने को साकार कर रही है। केंद्र सरकार की योजना पीएमयूजी के तहत 25 लाख रुपए बैंक से लोन लेकर इसकी शुरुआत की गई है। संचालक ने बताया कि नगर निगम से छह रुपये केजी की दर से प्लास्टिक कचरा को खरीदा जाएगा। प्रतिदिन 200 केजी कचरा खरीदा जाएगा। इससे 150 लीटर डीजल और 130 लीटर पेट्रोल का उत्पादन होगा। इसकी आपूर्ति फिलहाल स्थानीय किसानों और नगर निगम को की जाएगी। एक लीटर पेट्रोल डीजल तैयार करने में जीएसटी के साथ बासठ रुपये की लागत आएगी। इसकी बिक्री पैंसठ से सत्तर रुपये प्रति लीटर की जाएगी।
बड़ी खबर, बिहार के तीन दशमलव तेईस लाख शिक्षकों को सीएम नीतीश का दीपावली गिफ्ट, वेतन के सत्रह सौ उनचालीस करोड़ उन्यासी लाख जारी। जी हाँ, समग्र शिक्षा अभियान के तहत कार्यरत तकरीबन तीन लाख तेईस हजार प्रारंभिक शिक्षकों का अक्टूबर तक के वेतन भुगतान की राशि सत्रह सौ उनचास करोड़ उन्यासी लाख छब्बीस हजार तीन सौ छत्तीस रुपये सभी जिलों को उपलब्ध करा दी गई है। बिहार शिक्षा परियोजना परिषद के राज्य परियोजना निदेशक श्रीकांत शास्त्री ने 24 घंटे के अंदर शिक्षकों को वेतन भुगतान सुनिश्चित करने का आदेश सभी जिला शिक्षा अधिकारियों एवं जिला कार्यक्रम पदाधिकारियों को दिया है। यह बिहार के इन शिक्षकों को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की सरकार के द्वारा दीपावली गिफ्ट से कम नहीं है। बड़ी खबर, बिहार में 48 घंटे बाद बदलेगा मौसम का मिजाज, दीपावली के बाद ऐसी रहेगी स्थिति। जी हाँ, राज्य में मौसम सर्द होने लगा है, खासकर ग्रामीण इलाकों में सुबह और रात में कुहासा छाने लगा है। हालांकि प्रदेश का मौसम अगले 48 घंटे के दौरान सामान्य बना रहेगा। मौसम विभाग से प्राप्त जानकारी के अनुसार पश्चिमी हवा की रफ्तार से कमी आने से अगले दो दिनों तक प्रदेश के मौसम में कोई खास बदलाव देखने को नहीं मिलेगा। प्रदेश का अधिकतम तापमान 28 से 30 डिग्री व न्यूनतम तापमान 16 से 18 डिग्री के आसपास रहेगा। बुधवार को दिन में पछुआ का प्रवाह कम होने से प्रदेश का मौसम सामान्य बना रहा। बुधवार को राजधानी का अधिकतम तापमान 31 डिग्री सेल्सियस तो न्यूनतम तापमान 17 डिग्री रिकॉर्ड किया गया। इनमें किसी तरह का खास बदलाव नहीं हुआ है। मौसम वैज्ञानिकों की माने तो मानसून बाद प्रदेश में पश्चिमी विक्षोभ का आगमन विशेष रूप से होता है, जिसके प्रभाव से कोहरा, शीतलहर और वर्षा होती है। इस दौरान पश्चिमी विक्षोभ का प्रवाह नहीं होती है, जिसके कारण प्रदेश का मौसम शुष्क बना है। बड़ी खबर, 30 नवंबर तक मतदाता सूची में करा सकते हैं बदलाव, ऑनलाइन यहाँ करें आवेदन, यह है फ्री हेल्पलाइन नंबर। जी हाँ, 30 नवंबर तक मतदाता सूची में लोग किसी प्रकार के गड़बड़ी होने पर दावा और आपत्ति दर्ज करा सकते हैं। सात और 21 नवंबर को मतदान केंद्रों पर नाम जोड़ने और हटाने से संबंधित अभियान चलाया जाएगा। पाँच जनवरी को मतदाता सूची का अंतिम प्रकाशन होगा। मतदाता बनने के लिए कोई भी योग्य व्यक्ति ऑनलाइन आवेदन कर सकता है। इसके लिए आवेदक N B S P dot in के माध्यम से आवेदन कर सकते हैं। साथ ही मतदाता सूची से संबंधित किसी भी प्रकार की जानकारी प्राप्त करने के लिए जिला स्तर पर पुनरीक्षण कार्य की निगरानी एवं प्राप्त शिकायतों के त्वरित निष्पादन के लिए जिला निर्वाचन कार्यालय में निर्वाचन नियंत्रण कक्षा सह टोल फ्री नंबर 1950 है, इस पर संपर्क किया जा सकता है। बड़ी खबर, बाढ़ से नुकसान की भरपाई को लेकर किसान 5 नवंबर यानी आज से करे आवेदन। जी हाँ, बाढ़ से नुकसान हुए फसलों की भरपाई के लिए इनपुट अनुदान पाने को 5 नवंबर से आवेदन लिए जाएंगे। किसानों को इस बार आवेदन करने के लिए मात्र 15 दिन का समय मिला है, यानी 20 नवंबर तक किसान कृषि विभाग की वेबसाइट पर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। कृषि मंत्री अमरेंद्र प्रताप सिंह ने कहा कि सिंचित फसल क्षेत्र के लिए अड़सठ सौ रुपये प्रति हेक्टेयर, सिंचित क्षेत्र के लिए तेरह हजार पाँच सौ रुपये प्रति हेक्टेयर तथा सालाना फ़सल के लिए अठारह हज़ार रुपये प्रति हेक्टेयर की दर से कृषि इनपुट अनुदान दिया जाएगा। प्रतिभूमि के लिए भी अड़सठ सौ रुपये प्रति हेक्टेयर की दर से कृषि इनपुट अनुदान मिलेगा। एक किसान को अनुदान अधिकतम दो हेक्टेयर के लिए ही मिलेगा। अगली बड़ी खबर, नीतीश सरकार ने राज्य कर्मियों और पेंशन भोगियों को दिया दिवाली गिफ्ट, महँगाई भत्ता बढ़ाकर इकतीस फ़ीसदी किया। जी हाँ, दिवाली के पहले नीतीश सरकार ने राज्य के सेवा कर्मियों और पेंशन भोगियों को गिफ्ट दिया है। सरकार ने राज्य कर्मियों और पेंशन भोगियों को दिवाली गिफ्ट देते हुए महँगाई भत्ता बढ़ाने के प्रस्ताव पर भी मंजूरी दे दी है। नीतीश कैबिनेट के हुई बैठक में इस प्रस्ताव पर मंजूरी मिली है। सरकार जुलाई 2021 के प्रभाव से यह बढ़ा हुआ महँगाई भत्ता राज्य कर्मियों को वेतन और पेंशन के तौर पर देगी। बड़ी खबर, इंटर में रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया शुरू 18 नवंबर तक मिलेगा छात्रों को मौका। जी हाँ, बिहार के विभिन्न प्लस टू स्कूलों और इंटर कॉलेजों में ग्यारहवीं में एडमिशन लेने वाले स्टूडेंट के लिए रजिस्ट्रेशन तिथि जारी कर दी गई है। ऑनलाइन सूचीकरण व अनुमति आवेदन 18 नवंबर तक भरा जाएगा। OFSS के माध्यम से ग्यारहवीं में एडमिशन लेने वाले स्टूडेंट का ही रजिस्ट्रेशन होगा। बोर्ड ने कहा कि स्कूल और कॉलेजों द्वारा कला, वाणिज्य और विज्ञान संकाय के लिए दो से आठ नवंबर तक ऑनलाइन आवेदन डाउनलोड किया जाएगा। आवेदन बिहार बोर्ड वेबसाइट www.biharboardonline.com से डाउनलोड करना होगा। इसके बाद कॉलेज और स्कूल प्रशासन द्वारा आवेदन फॉर्म स्टूडेंट को दिया जाएगा। स्टूडेंट द्वारा फॉर्म भरवाने के बाद 18 नवंबर तक ऑनलाइन आवेदन भरेंगे और शुल्क जमा करेंगे। बड़ी खबर, सात नवंबर को उपराष्ट्रपति का बिहार दौरा, नालंदा में धर्म कॉन्फ्रेंस का करेंगे उद्घाटन। जी हाँ, सात नवंबर को उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू बिहार आ रहे हैं। उपराष्ट्रपति नालंदा स्थित नालंदा विश्वविद्यालय के छठे अंतर्राष्ट्रीय धर्म धम्म कॉन्फ्रेंस का उद्घाटन करेंगे। इसकी तैयारी को लेकर प्रमंडलीय आयुक्त संजय कुमार अग्रवाल ने अधिकारियों के साथ बैठक की है। बड़ी खबर, बिहार में ऑटो और सिटी बसों के रूट व संख्या होगी तय। जी हाँ, लंबी दूरी वाले बसों की तर्ज पर अब बिहार में ऑटो और सिटी बसों के रूट तय किए जाएँगे और इनकी संख्या का भी निर्धारण होगा। परिवहन विभाग इसकी तैयारी में जुट गया है। अगले एक दो महीने में इस नियम पर अमल हो जाएगा। पटना से इसकी शुरुआत होगी और फिर इसे पूरे बिहार में लागू किया जाएगा। और अंत की बड़ी खबर, राज्य में इंटर परीक्षाओं के लिए छात्राओं को मिलेगी चार साल की छूट, जाने किन छात्र छात्राओं को मिलेगा लाभ। जी हाँ, बिहार बोर्ड द्वारा उन छात्राओं को इंटर 2023 की वार्षिक परीक्षा में शामिल होने का मौका दिया जाएगा जिन्होंने 2020 में मैट्रिक करने के बाद पढ़ाई छोड़ दी थी। अगर छात्राएँ चाहे तो स्वतंत्र परीक्षार्थी के तौर पर इंटर 2021-23 सत्र में रजिस्ट्रेशन करवा सकती है। ये छात्राएँ इंटर 2023 वार्षिक परीक्षा में शामिल हो पाएगी। बिहार बोर्ड द्वारा राज्य भर के छात्राओं को यह विशेष मौका दिया गया है। बिहार बोर्ड ने जिन छात्राओं ने 2020 में मैट्रिक उत्तीर्ण किया है लेकिन वो इंटर में किसी वजह से नामांकन नहीं करा पाई है, ऐसी छात्राओं को एक बार फिर से इंटर करने का मौका दिया जाएगा। आज के लिए आपका सवाल बताएँ कि बिहार में पेट्रोल और डीजल के दाम में और कितनी कटौती करनी चाहिए, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएँ।